तो भारत में ये जो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनाया जा रहा है, जिसे हम कार्गो ट्रेन्स भी कहते हैं, उसके कंस्ट्रक्शन का काम टाटा कंपनी को दिया गया है। दरअसल यहाँ पे उन्हें 102 किलोमीटर का स्ट्रेच बनाना था, लेकिन फिर कंपनी के स्लो काम को देखकर रेलवे ने ये कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर दिया था। लेकिन अब कुछ समय बाद रेलवे की तरफ़ से ये न्यूज़ आ रही है कि ये कॉन्ट्रैक्ट फिर टाटा कंपनी को दे दिया गया है। यहाँ पर वो 102 किलोमीटर के कॉरिडोर पर काम करेंगे। तो आप सब यही सोचोगे कि पहले रेलवे ने ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया और फिर वा, और वापस उन्हें ये कॉन्ट्रैक्ट देने का रीज़न क्या है? तो मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि रेलवे को जायका जो एक जापानी कंपनी है उनकी तरफ़ से काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आ रहा था। वो चाहती है कि ये फ्रेट कॉरिडोर का काम टाटा कंपनी को ही दिया जाए। और इसी रीज़न की वजह से टाटा कंपनी को ये कॉन्ट्रैक्ट फिर से दिया गया है। और अब टाटा कंपनी की तरफ़ से भी एक डेडलाइन नहीं है, जहाँ पर उन्होंने 2024 तक ये डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर को बना के तैयार कर देंगे। लैंड एक्विजिशन एक बहुत बड़ा कारण है, जिसके कारण टाटा कंपनी ये ये कॉन्ट्रैक्ट टाइम पे कंप्लीट नहीं कर पाई। भारत में हमें ये लैंड एक्विजिशन की प्रॉब्लम काफ़ी देखने मिल रही है, फिर चाहे वो बुलेट ट्रेन के लिए हो या या फ्रेट कॉरिडोर के कंस्ट्रक्शन के लिए। दरअसल ये फ्रेट कॉरिडोर के कंस्ट्रक्शन का काम टाटा कंपनी को 2016 में मिला था, लेकिन अब 2023 स्टार्ट हो चुका है और अभी भी सिर्फ़ 35 परसेंट ही कॉरिडोर कंस्ट्रक्ट हो पाया है। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं, ये फ्रेट कॉरिडोर का काम कितना ज़्यादा स्लो चल रहा है और इसका मेन कारण लैंड एक्विजिशन ही है। लेकिन अब ये लैंड एक्विजिशन की प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है और ये फ्रेट कॉरिडोर के कंस्ट्रक्शन का काम काफ़ी तेज़ी से शुरू हो चुका है और होपफुली ये 2024 तक बन के तैयार भी हो जाएगा। दरअसल रेलवे ने इस जापानीज कंपनी की बात इसलिए सुनी है क्योंकि इस फ्रेट कॉरिडोर को बनाने की फंडिंग जापान से ही आ रही है। क्योंकि टाटा की जो क्वालिटी और ट्रस्ट है वो ना सिर्फ़ भारत में बल्कि दूसरी दुनिया में भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं लोग। टाटा की क्वालिटी के काफ़ी ज़्यादा चर्चे हैं और इसी रीज़न के वजह से जापानीज कंपनी ने ये कॉन्ट्रैक्ट रेलवे को टाटा कंपनी को फिर से देने के लिए कहा है। तो इस डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पे सिर्फ़ मालगाड़ियाँ ही चलेगी, जिसे हम कार्गो ट्रेन भी कहते हैं। इसकी वजह से जो हमारी अभी की जो पैसेंजर ट्रेनें हैं उसे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो पे आपका क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएँ। अगर अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe.